हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, हम डिस्कस कर रहे थे 1000 एमसीक्यू किसके? ग्राम समाज एवं विकास के, ग्राम समाज एवं विकास के उत्तर प्रदेश लेखपाल के लिए, उत्तर प्रदेश लेखपाल परीक्षा के लिए हम most important 1000 MCQ series discuss कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, इससे पहले हम 25 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं इस सीरीज के। आज हम नेक्स्ट 25 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ग्राम समाज एवं विकास के। जी हाँ दोस्तों, सेशन स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। क्लियर दोस्तों, इसी चैनल पर हम आपको Weekly Current Affairs भी प्रोवाइड कराते हैं जो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। सो आपसे रिक्वेस्ट है अगेन कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। क्लियर दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आज का सेशन पहला क्वेश्चन है, भूमि की पैमाइश कार्य कौन सा विभाग करता है? ये करता है राजस्व विभाग। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मैट्रिक जरीब में कड़ियों की संख्या कितनी होती है? मैट्रिक जरीब में कड़ियों की संख्या कितनी होती है? मैट्रिक्स चेन, मैट्रिक चेन में नंबर ऑफ लिंक कितनी होती हैं? मतलब मैट्रिक चेन हम खेत की नपाई के दौरान चेन्स यूज करते हैं जो कई टाइप्स की होती हैं, आगे हम देखेंगे। यहाँ वो बात कर रहा है मैट्रिक चेन्स की। तो मैट्रिक चेन दो तरीके की होती है, 100 मीटर की एंड 150 मीटर की। 100 मीटर में 100 लिंक्स होती हैं या 100 कड़ी होती हैं और 150 मीटर्स में 150 लिंक्स या कड़ी होती हैं। क्लियर मीन्स क्लियर दोस्तों, तो कितनी कड़ियां हैं? 100, 100 कड़ियां। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। उत्तर प्रदेश में भूमि क्षेत्रफल मापन की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? निम्नलिखित में से सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो वो है हमारी बिस्वांसी। बिस्वांसी सबसे छोटी है, उसके उससे बड़ी बिस्वा है, बिस्वा से बड़ी बीघा है और बीघा से बड़ी एकड़ होती है। मीन्स अगर इन्हें हम बढ़ते हुए क्रम में अरेंज करें तो क्या हो जाएगा? डी सबसे छोटी, फिर सी, फिर बी, फिर ए। तो सबसे छोटी कौन सी हो गई है? बिस्वांसी।
क्लियर दोस्तों, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से किसको लोकतंत्र की पाठशाला कहा जाता है? किसको लोकतंत्र की पाठशाला कहा जाता है? केंद्र सरकार को, राज्य सरकार को, स्थानीय स्वायत्त शासन संस्थानों को और उपरित किसी को नहीं। तो ये कहा जाता है सी, स्थानीय स्वायत्त शासन संस्थानों को। क्लियर दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तहसील दिवस का आयोजन कब होता है? प्रत्येक माह के पहले और तीसरे मंगलवार को, प्रत्येक माह के पहले और चौथे मंगलवार को, प्रत्येक माह के दूसरे और तीसरे मंगलवार को, प्रत्येक माह के दूसरे और चौथे मंगलवार को। तो तहसील दिवस मनाया जाता है प्रत्येक माह के पहले और तीसरे मंगलवार को दोस्तों। क्लियर, आइए देख लेते हैं इकतीसवां क्वेश्चन। इकतीसवां क्वेश्चन क्या कहता है, एक बिस्वा कितने के बराबर होता है? एक बिस्वा कितने के बराबर होता है? तो ये होता है दोस्तों हमारे 20 विश्वांशी के बराबर, 20 विश्वांशी के बराबर। क्लियर दोस्तों, ये जो है बिस्वा, एकड़, विश्वांशी, बीघा, ये सब के सब क्या नापती हैं? क्षेत्रफल। क्षेत्रफल, खेत का एरिया इनसे मेजर किया जाता है इन इकाइयों में। क्लियर, तो सबसे छोटी इकाई बिस्वा से छोटी इकाई बिस्वांशी होती है और एक बिस्वा बराबर बीस बिस्वांशी होते हैं दोस्तों। क्लियर, अगर आप अगर हमारा सेशन आपको पसंद आ रहा हो तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, सर्वेक्षण के सर्वेक्षण के लगभग मध्य से गुजरने वाली सबसे अधिक लंबे रेखा को क्या कहते हैं? सबसे अधिक लंबी रेखा को क्या कहते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर हम लोग किसी खेत का सर्वे किया और खेत को एक ऐसी लाइन उसके बीच में खींचें जो उस खेत को लगभग दो बराबर हिस्सों में बांट दे, लगभग दो बराबर हिस्सों में बांट दे और वो सबसे लंबी रेखा हो, उसी को कहते हैं हम आधार रेखा, आधार बेस लाइन, आधार रेखा और बेस लाइन। क्लियर दोस्तों, तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। सबसे अधिक लंबी रेखा कौन सी होती है? आधार रेखा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, निम्नलिखित में से किस चेन की लंबाई छियासठ फीट होती है? किस चेन की फीट छियासठ फीट होती है? इंजीनियरिंग चेन की, रेवेन्यू चेन की, मीट्रिक चेन की और गंटर चेन की। एक चेज नहीं है, चेन है, चेन।
बात करें इंजीनियरिंग चेन की तो इंजीनियरिंग चेन 100 फीट की होती है और इसमें 100 लिंक होती हैं। बात करें रेवेन्यू चेन की तो रेवेन्यू चेन 33 फीट की होती है और 16 लिंक होती हैं। बात करें मीट्रिक चेन की तो ये 100 मीटर की होती है और 100 लिंक होती हैं। बात करें गंटर चेन की तो ये 66 फीट की होती है, ये 66 फीट की होती है और 100 नंबर ऑफ लिंक्स होती हैं, 100 नंबर ऑफ लिंक्स होती हैं। क्लियर दोस्तों, 66 फीट की कौन सी चेन होती है? गंटर चेन। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? गंटर चेन। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश जमींदारी उन्मूलन एवं भूमि सुधार अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया दोस्तों 1950 में। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं भूमि सुधार कार्यक्रम को सर्वाधिक सफलता किस राज्य में मिली है? जो हमारे देश में नेशनल गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा भूमि सुधार कार्यक्रम चलाए गए हैं उसमें सबसे अधिक सफलता कहाँ मिली है? वो मिली है पश्चिम बंगाल में। क्लियर दोस्तों, याद रखना कहाँ मिली है? पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 36, भारत में जमींदारी भू व्यवस्था किसके काल में लागू की गई थी? भारत में जमींदारी भू व्यवस्था किसके काल में लागू की गई थी? तो ये लागू की गई थी लॉर्ड कॉर्नवालिस में। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भारत में भू व्यवस्था, जमींदारी भू व्यवस्था लागू की थी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत है नलकूप। दोस्तों उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा जो सिंचाई होती है वो नलकूप के द्वारा होती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं किसान क्रेडिट कार्ड योजना किस वर्ष में शुरू की गई थी? जी हाँ दोस्तों, केसीसी, जिसे हम केसीसी बोलते हैं, किसान क्रेडिट कार्ड, ये कब शुरू की हुई थी? ये शुरू हुई थी 1998 में, उन्नीस सौ अंठानवे में। Option number B is correct. Next बात कर लेते हैं भारत में भूदान आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? भारत में भूदान आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो प्रारंभ किया गया था संत विनोबा भावे जी द्वारा। जी हाँ दोस्तों, संत विनोबा भावे जी द्वारा भारत में भूदान आंदोलन शुरू किया गया था। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? भूख, ये भूख नहीं है, ये है भू आंदोलन। भू आंदोलन कार्यक्रम विनोबा भावे द्वारा सर्वप्रथम किस प्रदेश में, किस प्रदेश में आरंभ किया गया था? भू आंदोलन, भू आंदोलन कार्यक्रम विनोबा भावे द्वारा सर्वप्रथम किस प्रदेश में प्रारंभ किया गया था? तो ये प्रारंभ किया गया था आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? आशा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आशा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये है सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता होती है एक आशा। एक आशा को सामाजिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता कहा जाता है। क्लियर दोस्तों? अगेन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर हमारा चैनल आप पहली बार विजिट कर रहे हों। क्लियर दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, जो मैं आपको क्वेश्चन यहाँ प्रोवाइड करा रहा हूँ हंड्रेड परसेंट लेखपाल के पेपर में आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। क्लियर दोस्तों? आइए आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष का वित्तीय किया जा रहा है। मतलब ग्रामीण इंफ्रास्ट्रक्चर, अवस्थापना इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलपमेंट करने के लिए कौन वित्तीय सहायता देता है? तो ये कौन देता है? नाबार्ड द्वारा। ये दी जाती है नाबार्ड द्वारा। ये दिया जाता है नाबार्ड द्वारा वित्तीय सहायता दी जाती है। अगर नाबार्ड की बात करें तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National national bank of agri agriculture, national bank of agriculture and and rural rural development rural development. Clear दोस्तों? अगर बात करें नाबार्ड की तो नाबार्ड की स्थापना होती 1982 में। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, किस व्यवस्था में भूमि पर ग्राम समुदाय का संयुक्त स्वामित्व होता था? कौन सी जमींदारी प्रथा में, कौन सी प्रथा में या व्यवस्था में, भू व्यवस्था में समुदाय का पूरा संयुक्त रूप से अधिकार होता था? तो ये होता था महालवाड़ी व्यवस्था में, महालवाड़ी व्यवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जिले का सर्वोच्च राजस्व अधिकारी होता है, ये होता है कलेक्टर, डीएम, एक आईएएस। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, निम्नलिखित में कौन सी भू क्षेत्रफल भू क्षेत्रफल मापन की अंतरराष्ट्रीय स्तरीय इकाई है? तो ये है हमारी हेक्टेयर, ये है हमारी हेक्टेयर, ये है हमारी हेक्टेयर।
एकड़, बीघा और किला ये हमारी यही लोकल हैं, ये हमारी भारतीय हैं। हेक्टेयर जो चलती है वो अंतर्राष्ट्रीय चलती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? यह है हमारा कानपुर में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, उत्तर प्रदेश में कपास की बुआई किस माह में की जाती है? उत्तर प्रदेश में कपास की बुआई किस माह में किया जाती है? तो कपास एक खरीफ की फसल है, खरीफ की फसल है और ये उत्तर प्रदेश में जून जुलाई में बोई जाती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आपदा राहत निधि केंद्र सरकार का योगदान कितना होता है? आपदा राहत में केंद्र सरकार कितना देती है? तो ये देती है 75% और 25% राज्य सरकार बे करती है। नेक्स्ट बात कर ले, उत्तर प्रदेश में किस वर्ष में मनरेगा को प्रारंभ किया गया था? तो प्रारंभ किया गया था 2006 में, 2006 में। अगर बात करें मनरेगा की फुल फॉर्म की तो यह है Mahatma Gandhi national national rural employment guarantee act 2005 में। क्लियर दोस्तों? तो ये जो एक्ट पास हुआ था ये गवर्नमेंट में 2005 में पास हुआ था, लेकिन इसको लागू किया गया था 2006 में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं, निम्न में किस वर्ष उत्तर प्रदेश में कृषि उद्योग एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन विभाग की स्थापना की गई? तो ये की गई लोगों दोस्तों 1999 में, 1999 में। जी हाँ दोस्तों, आज के लिए इतने ही क्वेश्चन। नेक्स्ट 25 क्वेश्चन अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को आप कम से कम एक से दो बार जरूर देखें ताकि ये सारे क्वेश्चन आपको याद हो जाएं और आपके पेपर में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। क्लियर दोस्तों, थैंक यू अगेन, और हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।